मुलित्वय के चलनों में बारम बर नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू मुने शरीक पुर्ण्य से कर्म का क्षय नहीं होता परंतु परंपरा से मोक्ष का कारण होता है तो किस तर ऐसे परंपरा से मोक्ष का कारण होगा और कौन से पुन्य हमें संसार में भटकाने वाले हैं और कौन से हमें मोक्ष में ले जाने वाले है पुन्य कौन सा पुन्य हमें संसार में फसाने वाला और कौन सा पुन्य मोक्ष दिलाने वाला देखे पुन्य क्रिया भी है तो पुन्य भाव भी है क्रियात्मक पुन्य एक प्रकार की प्रवित्ती है जो हमें अपने आप से जोडने में बाधा बनती है लेकिन भावात्मक पुन्य एक बिशुद्धी है जो हमें हमारे सन्निकट करने में मददगार बनती है मेरे शब्दों को थोड़ा ध्यान से सुनो क्रियात्मक पुन्य एक प्रवित्ती है जो हमें ध्यान में डूबने में बाधा डालती और भावात्मक्पुन एक बिशुद्धी है जो हमें हमारे सन्निकट लाने में मददगार बनती है तो जब तक आप क्रियात्मक्पुन्य में लगे रहोगे आत्मा में नहीं डूप पाओगे ध्यान दान करोगे, पूजा करोगे जब करोगे, तब करोगे, ब्रत करोगे, उपवास करोगे एक क्रिया है यह अंदर नहीं डूप पाओगे लेकिन अपनी हृदे में विशुद्धी का प्रबल भाव उठाओगे, जगाओगे तो वो पुन्य तुम्हें तुम्हारी आत्मा में डुबाएगा कर्वे सिध्धान्त के दिश्टी से एक बात कहता हूँ, जब कोई ध्यान की गहराई में डूपता है तो उसे प्रती समय अनंत गुनी विशुद्धी चाहिए और विशुद्धी का लक्षन क्या है पता है? साता आदी पुन्य कर्मे कर्मों के बंध योग परिनाम का नाम विशुद्धी है और अशाता आदी अशुब कर्मों के बंध योग परिनाम का नाम शंकलेश है तो ध्यान की गहराई में डूबने के लिए अनंत गुनी विशुद्धी चाहिए मतलब भावात्मक पुन्य चाहिए ये भावात्मक पुन्य भाव रूप पुन्य पुन्य भाव की वृद्धी जितनी प्रबल होगी आपका मोक्ष उतनी जल्दी होगा इस अनन्त गुन विशुद्धी के बाद जब वो ध्यान में डूपते हैं उतरोत तर अनन्त गुन विशुद्धी और बढ़ते जाती है पुन्य का बंद भी होता जाता है और उस विशुद्धी के प्रताप से पुन्ज के पुन्ज पाप जड़ते जाते हैं जब पाप की जड़ उखड़ती है तब केवल ज्ञान होता है, करम शिधान्त की दिष्टी से अगर विचार करें, तो जब तक कोई भी जीव, जब तक सरवोत किष्ट पुन्न का बंध नहीं कर लेता, तब तक उसे केवल अज्ञान नहीं होता है। दस्वे गुनस्थान में साता बेजनी यस्किर्टिर उच्छ कोत्र जैसे प्रबल पुन्न प्रकृति का बंध होता है, सरवोत किष्ट, तब कहीं जाकर किसी को केवल अज्ञान होता है, तो बात मैं कहराओ, भावात्मक पुन्न तो हमारे मोक्ष का आधार है। इसलिए हमारे आचारियों ने कहा, मोक्ष श्यापि, परंपुन्याति सहचारत विशेशात्मक पौरसा भ्यामेव संभवाद, मोक्ष की संभवता, परंपुन्न के अध्से और चारत विशेश रूप, पुर्शारत के बलपर ही संभवाद, तो यह तो हुआ भावात्मक प पुन्यात्मक पुन्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात का बंध होता है और पुराने पाप की जलु खड़ती है तो क्रियात्मक पुन्न पुन्न के बंध के साथ पाप की निर्जराभी कराता है जो कालांतर में हमारी आत्मा में ऐसी योगता प्रकट करता है कि हम सारी प्रवित्यों से हट कर निर्वित्य के ओर जा सके और मोक्षी के अधिकारी बन सके तो प्रात्मिक भूमका में पुन्न को अपना धर्म मान करके चलना पड़ेगा क्योंकि तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है निर्वित्य में जानी सकते तो तुम्हारे पास क्या है सुभ प्रवत्ती ही तो आलम्मन है उसका आलम्मन लो ताकि कुप प्रवत्ती से बचा जा सके और जीवन को आगे बढ़ाये जा सके